ग्रामीण अर्थव्यवस्था में छाई सुस्ती दूर होने में अभी एक और तिमाही लग सकती है। रिपोर्ट्स की माने तो उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और झारखंड में मानसून की बरसात में आई कमी और लगातार बढ़ती महंगाई की वजह से दिसंबर तिमाही के दौरान ग्रामीण क्षेत्रों में मांग पर असर पड़ा है। हाल के कुछ हफ्तों में हल्की रिकवरी जरूर दिखी है, लेकिन ग्रामीण मांग पूरी तरह से लौटने में एक तिमाही का समय लग सकता है। ग्रामीण मांग में कमी रहने पर FMCG कंपनियों की बिक्री प्रभावित हो सकती है, क्योंकि उनकी कुल बिक्री का करीब चालीस फीसद हिस्सा गांव से ही आता है। सर, तीसरी तिमाही में गांव से मांग के कैसे संकेत मिल रहे हैं? तीसरी तिमाही खत्म हो गई है, नंबर अब हमारे सामने आएंगे जीडीपी के और बाकी, आपको क्या लगता है कैसी संकेत मिलते दिख रहे हैं?
त्योहारी सीजन के दौरान जो आंकड़े आए थे उन्होंने भी इस बात के लिए आश्वस्त नहीं किया था कि भारत के रूरल एरिया से से मांग में बढ़ोतरी हो रही है। और अब जब साल ख़त्म हो चुका है, कैलेंडर ईयर ख़त्म हो चुका है दिसंबर के बाद, ताज़े आंकड़े महीने की शुरुआत में जो हमारे पास आ रहे हैं वो भारतीय बाजार में, रूरल बाजार में खपत की नब्ज़ बता रहे हैं। और ये इस नब्ज़ से जो सूचनाएं मिल रही हैं, जो संकेत मिल रहे हैं, वो भारत की प्रमुख FMCG कंपनियों के लिए, उपभोक्ता उत्पाद कंपनियों के लिए अच्छे नहीं और ना ही ये रोजगार बाजार के लिए के लिए अच्छे हैं। Bajaj consumer, Britannia, Colgate, Dabur, Emami, GCPL, GSK consumer, Hindustan Unilever, Jyothy lab, Marico, जितनी बड़ी कंपनियां हैं, इनके इन कंपनियों का 36 से सत, से, से और चाल, चालीस फीसदी तक का टर्नओवर सीधे ग्रामीण बाजारों से आता है। औसतन भारत की जो पूरी FMCG कंपनियां हैं उनका का छत्तीस फीसदी कारोबार ग्रामीण इलाकों से आता है और इन इलाकों से मांग बढ़ने के संकेत खरीफ की फसल के बाद भी नहीं आए और यही चिंता की बात है। चिंता की बात यह कि खरीफ की फसल की का फसल बेहतर थी, मानसून में उतार चढ़ाव था, कुछ राज्यों में में दबाव दिख रहा था, लेकिन उसके बाद भी खरीफ की फसल आमतौर पर बेहतर थी, किसानों के, के को भुगतान भी होना शुरू हो गए हैं। दूसरी बड़ी, दूसरी वजह यह है कि आमतौर पर यह माना जा रहा है कि अर्थव्यवस्था में थोड़ी रिकवरी दिखाई दी थी, पर उसका असर गांव में कंज्यूमर और उपभोक्ता उत्पादों की कीमतों की डिमांड में बढ़ोतरी में नहीं दिखाई दे रहा। और इसकी सबसे बड़ी वजह है खुद कंपनियां हैं जिन्होंने पिछले दिनों में कीमतें बढ़ाई थी और जो कीमतें बढ़ा रही थी उसका असर हमें अब मांग पर लगातार दिखने लगा है।
बढ़ाई हैं।
सीरीज में के बाद एक सारे उत्पादों का की मांग भी की बिक्री भी गिरी है और उत्पादन भी गिर रहा है। दूसरे, दूसरा पहलू अगर आप तार जोड़ना चाहें तो ग्रामीण इलाकों में जो बढ़ती बेरोजगारी है, जो सात फीसदी से ऊपर बनी हुई है पिछले दो तीन महीनों से, चार महीनों से, वो भी यहाँ दिखाई दे रही है। और इस बार ऐसा हुआ है कि त्योहारी सीजन में या बिजी सीजन में भी रूरल एरिया से मांग में रिकवरी नहीं दिखाई दे रही है। अब ग्राम, अब कंपनियों को उम्मीद है कि खरीफ का सीजन तो गया, रबी के मौसम में अगर बेहतर स्थितियां होती हैं तो जो अभी की डिमांड है और रबी के मौसम की डिमांड है वो शायद अगले वित्त वर्ष की पहली तिमाही या दूसरी तिमाही में ग्रामीण अर्थव्यवस्था से निकलना दिखाई देगी। पर यहाँ एक बड़ा कैविएट है, यहाँ एक बड़ा असंगति है कि तब तक शायद इन्हीं इन्हीं कंपनियों को लागत बढ़ने के कारण अपनी कीमतों में एक बार और बढ़ोतरी करनी पड़ेगी, जिस पर हम लगातार चर्चा कर रहे हैं, जैसे राइस की कीमतें बढ़ना, खाद्य तेल की कीमतें बढ़ना, आ, बाकी कच्चे माल की कीमतें बढ़ना, फिर कीमतों में बढ़ोतरी होने की संभावना जो हमें दिखाई दे रही है।